माइक्रो बिट में एक मैगनेटोमीटर सेंसर लगा है और इस मैगनेटोमीटर सेंसर से हम अपने माइक्रो बिट को एक कॉमपास की तरह यूज कर सकते हैं जैसे इस वक्त यह माइक्रो बिट बता रहा है कि नॉर्थ इस तरफ है और जैसे जैसे मैं इसको टरन करता हूँ तो अब यह बता रहा है कि नॉर्थ इस तरफ है और अगर मैं इसको और टरन कर रहा हूँ तो इस जो है वो इस तरफ है और साउथ इस तरफ है South इस तरफ है और West जो है वो इधर है और इधर फिर North West है और ये हम फिर Back to North आ गए हैं तो इस वीडियो में हम ये Compass बनाना सीखते हैं अगर आप कालातीतकौशल.in वेबसाइट पर जाओगे और यहां आप कोर्स पर जाओगे तो मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं उनको मैंने यहां पर एक कोर्स के रूप में डाल दिया है For example, जो यह Microbit पर जितने मेरे Tutorials हैं अगर आप Microbit in Hindi इस कोर्स पर जाओगे तो यहां पर यह सब अवेलेबल है आपको यहां यह सब फ्री है, कोई registration की दुरूरत नहीं है आप यहां जाके अगर start learning करोगे तो यहां पर मैंने जितने भी वीडियोज हैं उनको एक proper sequence में like a course डाल दिया है कि परिचय, simple projects, sensors with Microbit और जैसे जैसे मैं और नए वीडियोज डालूँगा मैं इस course में add करता जाऊंगा और इसी तरीके से इस website पर बाकी courses भी scratch का electronics के उपर ब्रह्मान का अद्भुतितिहा, super learner कैसे बने और बाकी कई सारे courses जो हैं सब यहां पर initial free में available हैं तो Microbit में compass बनाना सीखते हैं मैं makeco.microbit.org website पर हूँ यहां मैंने एक नया project शुरू किया है जिसका नाम मैंने दिया है magnetometer compass Microbit का magnetometer sensor यूज़ करने के लिए अगर आप input में जाओगे तो यहां पर एक बना-बनाया component है called compass heading यह compass heading component यूज़ करने के लिए मैं variables में जाके एक नया variable बना रहा हूँ जिसका मैं नाम दे रहा हूँ degrees और मैं यह set degrees की command forever में डाल कर यह start को में delete कर रहा हूँ तो मैं कह रहा हूँ कि forever set this variable called degrees to whatever is the reading we are getting from this component called compass heading और जैसे ही मैं इसको यहां पर add करता हूँ तो हमारे को यह जो simulator में एक नया item मिल जाता है और यह हमें बता रहा है कि कौन सी जो हमारी compass heading की जो reading है वो किस direction को point out करती है तो इसमें zero degrees जो है वो north की तरफ point करता है तो यानि कि अगर compass heading हमारी जो reading है वो zero degrees है तो हम कहेंगे कि तब हमारा जो microbit है वो north की तरफ face करता है तो अब हम program क्या लिखना चाहते हैं हम कहना चाहते हैं कि अगर between certain degrees let's say somewhere from here to here हो तो हम कहेंगे north है यहां से यहां हो तो हम कहेंगे east है और हम यह क्यों करेंगे क्योंकि that is how the compass works तो compass को समझने के लिए हम यह कह रहे हैं कि अगर up किसी भी map में हम ऐसा कहते हैं कि जो upward direction है वो north है जो downward direction है वो south है right की तरफ east है और left की तरफ west है तो हम यहां कह रहे हैं कि अगर zero degree होगा तो अगर हमारी compass heading की जो हमें reading मिलेगी magnetometer sensor के basis पर वो अगर zero degree होगी that means north है बट अगर वो up to जो वैसे map में northeast हो जाता let's say around 45 degrees because हम कर क्या रहे हैं हम कह रहे हैं कि जो north और east है वो 90 degree के angle पर है तो somewhere in the middle 45 degrees जो है तो from zero degrees to 45 degrees हम कह रहे हैं कि अगर compass heading की यह reading होगी तब हम कहेंगे कि हमारा जो microbit है वो north की तरफ face कर रहा है तो इसको हम programming में कैसे लिखेंगे हम logic में जाके condition check कर रहे हैं कि हमने यह जो degrees नाम का variable बनाया है जिसमें हम compass heading की reading को save कर रहे हैं वो अगर between zero and 45 degrees है यानि कि less than 45 degrees है तो हम कह रहे हैं कि हमारा microbit north की तरफ face कर रहा है तो इसके लिए मैं logic में जाके एक यहां से comparison का statement ला रहा हूँ और हम कह रहे हैं कि अगर हमारा यह जो variable है degrees नाम का यह यह less than 45 है तो हम कह रहे हैं कि north जो है हमारा microbit north की तरफ face कर रहा है तो तब हम कुछ भी indication दे सकते हैं मैं यहां कह रहा हूँ कि show a string and हमारे basically जो LED display है उसमें n दिखा देना फिर हम कह रहे हैं कि अगर हमारा जो compass heading की हमारे को reading मिल रही है वो अगर less than 135 degrees है क्योंकि हम कह रहे हैं कि वैसे तो east जो है वो 90 degrees पर होता पट हम अब भी program लिखने के लिए हम कह रहे हैं कि अगर जो reading है वो anywhere between 45 degrees to 135 degrees है तो हम कह देंगे कि towards east जो है microbit हमारा face कर रहा है तो हम less than 45 degrees तो already define कर चुके हैं कि north होगा तो अब हम next जो conditional statement हम check कर रहे हैं वो है कि अगर compass heading की reading less than 135 degrees है तो microbit जो है वो east की तरफ face कर रहा है तो इसको हम program में कैसे लिखेंगे कि हम एक और यहां पर else if डालना चाहते हैं तो अगर आप ये if then else के condition में ये plus को press करोगे तो आपको एक else if की command मिल जाएगी और मैं यहां से ये duplicate करके कह रहा हूँ कि अगर जो हमारी compass heading की reading जो है जो degrees नाम की variable में saved है वो अगर less than 135 degrees है तो यहां पर हम कह देंगे कि वो east जो है दिखा देना e को microbit में display कर देना और उसके बाद जो south है वो 180 degrees पर है पर again हम एक area को यहां पर demarkate कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं कि अगर reading anywhere between 135 degrees to 225 degrees होगी तो हम मान लेंगे कि microbit हमारा वो south की तरफ face कर रहा है तो again less than 135 की condition हम already check कर चुके हैं तो next condition हम लिख रहे हैं कि अगर less than 225 की reading होगी तब हम कहेंगे कि south जो है उसको display कर देना तो मैं फिर से plus दबा के एक else if की condition ला रहा हूँ इसको duplicate कर रहा हूँ और यहां कह रहा हूँ अगर less than 225 होगा तो जो है south या s display कर देना और फिर west जो है वो 270 degrees पर है पर हम फिर से एक area demarkate कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं कि अगर reading anywhere between 225 degrees and 315 degrees होगी तो west indicate कर देना तो मैं फिर से plus दबा के एक और else if condition add कर रहा हूँ और मैं duplicate करके यहां कह रहा हूँ कि अगर less than 315 होगी तो हमार फिर से यहां पर दिखा देना कि microbit west की तरफ face कर रहा है और finally अगर more than 315 degrees हो up to 360 या 0 तब क्या करना क्योंकि बाकी तो हमने सब define कर दी है conditions बट यह वाली condition अभी नहीं define हुई है तो यह करने के हमापस दो तरीके हैं या तो हम यहां पर जो यह हमारा statement था इसको हम combine कर सकते हैं यहां पर हम कह सकते हैं कि अगर less than 45 degrees हो या more than 315 degrees हो right less than 45 degrees या more than 315 degrees इस area में कहीं पर भी अगर हमारी reading हो तो north कहना तो हम या तो यहां पर एक और का condition डाल के दो conditions डाल सकते हैं या हमने बाकी सारी condition चेक कर ली हैं केवल अगर जो reading हो सकती है वो केवल between 315 to 360 हो सकती है तो हम simple रखने के लिए हम इसको duplicate करके यहां पर फिर से हम कह रहे हैं कि अगर इन में से कोई भी condition नहीं हुई 135, 225, 315 तो तब भी north दिखा देना तो यह जो अब हमने अभी यह जो program लिखा है यह अब हमारी सारी compass heading की जो भी readings है इनको हम cover कर रहे है और हमने assign कर दिया है कि reading जो भी हो उसके हिसाब से direction जो है वो दिखाना तो अब next step पर हम इस program को अपने microbit में transfer करते हैं तो हमारा जो program है वो transfer हो रहा है जब आप first time magnetometer sensor का कोई भी program अपने microbit में upload करोगे तो थोड़ा सा time लगेगा और जब first time आप magnetometer sensor लगाओगे तो आपको ये message मिलेगा tilt to fill the screen और उसके बाद आपको एक अपने microbit में ये LED मिल जाएगी अब आपको जैसे आप अपने phone को calibrate करते हो compass चलाने के लिए वैसे ही आपको अपने microbit को हर तरफ tilt करके ये जो 25 की 25 LEDs है इनको light up करना है ताकि आपका जो magnetometer sensor है वो calibrate हो जाए और calibration के बाद आपको ये smiley मिलेगी और उसके बाद आपका जो magnetometer है वो तयार हो गया है तो अब ये हमारा microbit बता रहा है कि इधर north है और इधर east है इधर west है और फिर वापस यहाँ पर north है और of course जो north है वो क्योंकि हमने उसकी एक range define करी है तो वो almost यहाँ ये west दिखा रहा था क्योंकि ये around 315 degrees है और जब ये थोड़ा उससे उपर reading मिलती है तो यहाँ से लेके यहाँ तक अब हमारे को north दिखा रहा है जब तक कि ये more than 45 degrees नहीं हो जाएगा तो ये इतने सारी range में north दिखा रहा है इसको of course हम अपने program को और ज़्यादा refine करके इसको और better बना सकते हैं पर ये वाकई में north दिखा रहा है इसको हम check कर सकते हैं तो मैं अपने phone में compass जो है वो चला रहा हूँ और मेरे phone का compass भी ये कह रहा है कि north इस तरफ है और मैं इसको गुमाता हूँ तो मेरा phone कह रहा है कि east इस तरफ है मैं microbit गुमाता हूँ तो मेरा microbit भी यहां कह रहा है कि east इस तरफ है तो यानि कि जो microbit का जो magnetometer है ये काफी accurate है और इसकी वज़े से हम Earth की magnetic field पिलकुल जैसे compass काम करता है उस तरीके से आपका microbit काम करता है और आप इसको एक compass की तरह यूज़ कर सकते हो जो मैंने पहले आपको एक microbit दिखाया था उसको मैंने ऐसा बनाया था कि वो north के बाद नॉर्थ एस्ट भी हमें बताता है और उसके बाद हमारे को साउथ इस्ट बताता है और similarly यहां पर हमारे को वेस्ट बताता है नॉर्थ वेस्ट भी बताता है तो ये program जो है ये basically मैंने और ज़्दा अपने compass को कालिब्रेत कर दिया था तो just to show you this program इसमें मैंने जादा conditions लगा जो हैं वो यहाँ बना दी थी कि अगर वो 0 से 23 के बीच में होगा तो North अगर वो 24 से 68 होगा तो North East और ऐसे ही 113, 158 essentially मैंने क्या किया था कि इनके बीच की और values जानी North रादर दें defining North between 315 to 45 मैंने कहा कि North is 338 से लेके 360 या 0 और 0 से लेके 23 तो मैंने जो band है इसको और कम narrowly define कर दिया था इसलिए ये जो compass है ये और ज़्यादा accurately काम कर रहा है तो आगर आप चाहो तो आप एक ज़्यादा detailed if then else की ज़्यादा conditions define करते हुए अपने compass को और ज़्यादा calibrate कर सकते हो और North और North, South, East, West के अलावा North, East, South, South, West, Northwest ये भी दिखा सकते हो तो I hope आपको ये program पसंद आया और आप अपने microbit को as a compass use करना try करोगे कर दो तो